ब्रेक के बालाव का स्वागत है जिला हमिरपुर में नए असी उद्योगों को मंजूरी परदान की गई इस पर करीब सबाचार करोड रुपए खर्श होंगे ये जानकर डीसी हमिरपुर हरकेश मीना ने दी जिला हमिरपुर में नए असी उद्योगों को मंजूरी परदान की गई है इस पर करीब सबाचार करोड रुपए खर्श होंगे ये जानकरे डीसी हमिरपुर हरकेश मीना ने दी हरकेश मीना मुखे मंतरी स्वाब लंबन योजना एवं परदान मंतरी रोजकार श्रेजन योजना के अंदरगत जिला स्तरिय स्मिती की बैटक की अध्यक्षटा कर रहे थे बैटक में उद्योग विभाग द्वारा परदान मंतरी रोजकार श्रेजन योजना के अंदरगत कुल 46 आवेदन रखे गए हैं जिनमें 14 जिला उद्योग विभाग, 3 खादी बोर्ड एवं, 29 खादी ग्रामों उद्योग आयोग से स्मिती के स्मक्ष रखे गए हैं जिलास्तरिय स्मिती द्वारा अध्यन करने के बाद 45 आवेदनों को मंझूरी दी गई, बही मुख्य मंतरी स्वाबलंबन योजना के अंदरगत 36 आवेदन रखे गए थे जिन में स्मिती द्वारा अध्यन करने के बाद 35 आवेदनों का अनुमोदन किया गया इन सभी उद्योगों में लगबग 4.25 करोड रुपए का कुल निवेश प्रस्ताबित है एवं लगबग 450 लोगों को रोजकार उपलब्ध होगा इन उद्योगों के लिए सरकार द्वारा एक करोड तीस लाख रुपए की सबसेडी दी जाएके जिनें आगामी कारवाई के लिए बैंकों में भेजा जाएगा उपलक ने जिला के बैंकों को नरेश दिये हैं कि बैंक इस योजना कहते हैं तथा किसी भी बी निर्मान क्षेतर या अध्धी सूचित सेबक शेतर में अपना उद्योग लगा सकते हैं इस योजना के अंतरकत कुल 60 लाख रुपए तक के निवेश पर 40 लाख रुपए के उपकरण पर 25 से 30 प्रतिशत महिलाओं के लिए का आवोधन उपलब्द है उत्पादन में आने के बाद 40 लाख रुपए तक के रेंबर्ट 5 प्रतिशत का ब्याज अनुदान भी उद्योग को दिया जाएगा अगर उद्दमी उद्योग लगाने के लिए नीजी भूमी खरीता है तो उस पर स्टांप ड्यूटी 3 प्रतिशत की लगेगी बैटक में उद्योग विभा के महाप्रबंदक बिजे चोधरी जिला अगरणी बैंक प्रबंदक जी सी भटी उद्योग विभा के पर्योजना प्रबंदक गुरूलाल नेगी प्रसार अधिकारी उद्योग प्रवेश कुमार कपूर खादी बोड के विकास अधिकारी रव खादी ग्रामों उद्योग आयोग के सियोंजक राज कशिप आधी उपसित रहे।